हेलो दोस्तों, RAMGARH TECH में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले एमपी यानी मध्य प्रदेश बिजली विभाग के तरफ से कुछ जॉब निकाली गई है। तो आज हम इसी जॉब के बारे में बताने वाले हैं दोस्तों। तो जो लोग यहाँ बिजली विभाग में जॉब करना चाहते हैं और इस वैकेंसी को अप्लाई करना चाहते हैं, वीडियो को पूरा देखिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। पास में बेल आइकन है उसको ऑन कर दीजिए ताकि आपको रोज़ाना नोटिफिकेशन मिल सके वीडियो अपलोड होते ही। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है शाकिब और आप देख रहे हैं RAMGARH TECH.
दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस रेड बटन पर क्लिक करें और बेल का आइकन ऑन करें ताकि जो भी वैकेंसी से रिलेटेड वीडियो मैं अपलोड करूं आप तक सबसे पहले पहुंच सके।
एमपी बिजली विभाग ने इस जॉब को निकाला है दोस्तों, जिसमें पोस्ट का नाम जो बताया जा रहा है ऑफिसर असिस्टेंट। जी हाँ दोस्तों, ऑफिस असिस्टेंट यहाँ बताया जा रहा है। इसका आरंभ तिथि सत्ताईस नवंबर दो हज़ार सत्रह बताया जा रहा है और अंतिम तिथि बीस दिसंबर दो हज़ार सत्रह। इसका परीक्षा तारीख जो है दोस्तों पाँच जनवरी, जिसमें रिजल्ट तिथि भी यहाँ जारी कर दिया गया है पाँच फरवरी। इसका जो जॉब लोकेशन होगा वो एमपी होगा, मध्य प्रदेश। इसमें फ़ीस जो बताई जा रही है दोस्तों एक हज़ार रुपया बताई जा रही है ओबीसी जनरल को, S T S C P H को आठ सौ रुपया। और यहाँ पर ऑनलाइन जमा करना है आपको पेमेंट, ऑफलाइन आप जमा नहीं कर सकते। एज लिमिट यहाँ पर जो मांगा गया है इसमें वो अठारह साल से चालीस वर्ष तक बताया जा रहा है। तो अठारह साल से चालीस वर्ष तक जो भी लोग होंगे वो लोग इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों और एजुकेशन बताते हैं इसमें कितनी एजुकेशन है। यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको पद संख्या बता देता हूँ, एक सौ पैंतालीस पद संख्या है। और Educational Qualification जो इसमें बताया गया वो ग्रेजुएट पास। जी हाँ दोस्तों, ग्रेजुएट स्नातक पास यहाँ मांगा गया है। तो जो लोग भी ग्रेजुएशन किए हैं वो लोग इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं, अदर कैंडिडेट ये अप्लाई नहीं कर सकते। अप्लाई करने के लिए दोस्तों सात दिसंबर सॉरी सत्ताईस दिसंबर से पहले इस जॉब को आपको अप्लाई करना होगा। इसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप जाकर अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन का चयन जो होगा वो ऑनलाइन परीक्षा और स्किल टेस्ट के आधार पर किया जाएगा। तो आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। पास में बेल आइकन है उसको दबा दीजिए ताकि आपको रोजाना नोटिफिकेशन मिल सके वीडियो अपलोड होते ही। दोस्तों अगर वीडियो में आपको कुछ समझ नहीं आया तो मेरे कमेंट बॉक्स में आप सवाल कर सकते हैं, मैं आपको ज़रूर जवाब दूंगा। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। अब मुझे इजाज़त दीजिए, कल फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए ध्यान रखिए दोस्तों अपना। Take care, bye.